हलो फ्रेंट्स वल्कम तो माई चानल एक्सल इजी तो मैं आगा एक नए वीडियो के साथ में और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप आपकी प्रोडाक्ट की कि सेलिंग प्राइज डिसाइट कर सकते हैं प्रोफिट मर्जन की बैसेस पर बहुत ही इंपोर्टेंट ही कि हमें प्रोफिट मर्जन सेट करें जो परसेंटेज बेस्ट हो हमारे हर एक प्रोडाक्ट के लिए तो आने बले दिनों में अगर जो हमारा प्राइज है प्रचेस प करेंगे on the basis of profit margin percentage तो देखिए यहाँ पर मेरा पास left side में product से सारे laptop की माने name नाम लिया है यहाँ पर हमारा purchase price है और यहाँ पर profit margin percentage selling price उसका basis पर automatic यहाँ पर generate हो रहा है हो सकता है HP का जो chrome book है 22,000 आपका purchase price गी रहा था 22,999 मतला approximately 23,000 हो सकता है यह 25,000 में आपको आ रहा है भी देखिए तो पहले का हमारा selling price है 27,000 में दे रहा था 21% अपका profit margin था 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 अब यह same profit margin है देखिए आभी 25 में आ रहा है तो यह आपको 30,000 में को sell करना पड़ेगा पर काफी time क्या होता है हम जो price है selling price उसको हम इतने जल्दी उसको बरा नहीं सकता है हो सकता है हम customer lose होने की chances हो या फिर हमने already उसका जो price है set कर दिया काफी जगह हमने उसको publish कर दिया advertisement कर दिया लाबला हो सकता है तो हम जो price है वो इस तरह से मतलब all a sudden हम उसको increase नहीं कर सकता है जबकि हमारा purchase price बर जाता है इस दुरान हमको क्या करना पड़ता है हम उसको 27,000 में राखना है तो हम उसको क्या करना पड़ेगा profit margin जो है हमारा उसको कम करना पड़ता है तो जैसे कि हमारा 8% डाल दिया 27,000 रुपे सागा जो पहले भी था तो यहाँ पर देखिए हमारा profit margin हमने घटा लिया है यह हम देख रहा है हमको पता चलेगा 8% हमारा profit margin है जब आने बले दिनों में जब हम फिर से हमारा selling price हम फिर से decide करेंगे जो हमारा menu card उसको update करेंगे उ 21% में लेकर आएंगे और जो selling price इसका basis पे decide हो रहा है वह हम फिर से नया selling price हम decide करेंगे उस card में add कर देंगे इस तरह से selling profit margin का जो percent जो बहुत ही important आपका business में तो मैं आपको बताऊंगा जो calculation है किस से हो रहा है सबसे पहले मैं इसको delete कर देता हूं अब यहापर हम एक formula लगा कराएंगे जो होगा equal to यहापर हमारा जो purchase price इसको हम into करेंगे with profit margin जैसे हम enter किया देखिए यह जो 25,000 इसका 21% चुड़ा इतना यह आपका profit margin है ठीक है आप profit margin का साथ में हम क्या करेंगे purchase price को भी add करेंगे तक हमको selling price मिल जाए plus किया फिर सामने purchase price को add किया और enter तो इसी तरह से हमने हमारा जो selling price है decide हो गया हमारा जो profit margin percentage है उसका basis पर अब हम जितने भी हमारा product है सब के लिए auto fill कर देंगे, auto fill किस तरह से करेंगे, इसी sell पे click करेंगे, mouse को right side में लेके जाएंगे, जब तक ना यह जो कर सारे देखिए यह छो पतला सा plus button में change हो जाए, जैसे change होगा हम उसको निचे के और जितने भी product है ड्राग कर देंगे, automatically हमारा जो formula है सारे product की selling price है आपे निकाल के दे देगा, तो friends I hope कि यह video से आपको कुछ नया सिखने मिला और यह जो calculation है, यह format जो है बहुत ही important है आपका business के लिए बहुत ही useful है, so thank you very much for watching this video